पहले Ashok Tiwari आपके पास आ रही हूँ। अंबेडकर नगर में अशोक, आप भी छांव लेकर पेड़ की खड़े हैं, इस धूप में बेहद मुश्किल हो रही है। मतदाता आने कम हुए हैं क्या? एक बज रहा है।
देखिए, निश्चित तौर पर गर्मी बहुत ज्यादा है और गर्मी का प्रभाव जो मतदान है उसके प्रतिशत पर भी देखा जा रहा है। इस वक्त मैं अंबेडकर नगर में मौजूद हूं और दो महिलाएं हमारे साथ यहां पर मौजूद हैं। मैंने इनको थोड़ी देर पहले रोका था कि ये वोट करके बाहर निकल रही थी, मैंने कहा आप रुकिएगा, आपसे बात करेंगे। मैडम, आपने वोट कर दिया?
हाँ।
तो मुझे बताइए कि इस बार अंबेडकर नगर के चुनाव में क्या मुद्दे हैं? आप वोट करने गई तो जहन में क्या लेके, क्या सोच कर गई थी आप?
मैं तो यही सोच के गई हूँ कि लालजी वर्मा मतलब जीत जाए।
अरे आपने तो उम्मीदवार का नाम ले लिया, मैं तो मुद्दे पूछ रहा था।
हाँ, तो मैं बता रही हूँ यही कि मतलब वो बोले हैं, अखिलेश आए थे ना कि मतलब अखिलेश जी आए थे कि साढ़े आठ हजार रुपये महीने देंगे, एक लाख देंगे औरत को जो घर की मुखिया महिला होंगी, नौकरी बेरोजगारों के लिए देंगे।
हाँ। हम्म। हम्म।
अब यही सब छूट दे रहे हैं, इसीलिए हम उनको दे के आए हैं।
हाँ। मतलब ये जो वादे किए हैं उसके आधार पर आपने वोट किया है, हा?
हाँ हाँ हाँ।
तो लड़ाई किसके किसके बीच है यहाँ पर?
अब भाई देखो, कमल और Congress ये सब यही तीनों हैं, साइकिल।
हाँ। हाँ।
हाँ।
और बहुजन समाज पार्टी के कमर हयात अंसारी भी लड़ रहे हैं, उनको कहाँ लड़ाई में देखती हैं?
अब भाई हम तो नहीं देखे अभी उनको।
हाँ।
हाँ।
देखा ही नहीं कि लड़ाई में नहीं देखा?
नहीं, लड़ाई में नहीं देखा मैंने।
अच्छा, लड़ाई में नहीं देखा।
हाँ।
आपने वोट डाल दिया मैडम? तो क्या मुद्दे हैं इस बार आपके जहन में चुनाव को लेकर?
सब
हाँ?
हमें।
बात नहीं करना चाह रही हैं। आपने वोट डाल दिया भैया? तो क्या नाम है आपका?
जी, हमारा मुंतज़िर मेहदी है।
तो मुझे बताइए कि इस बार क्या मुद्दे हैं चुनाव में?
जिले का विकास चाहते हैं हम।
हाँ।
अब ये विकास हम चाहते हैं कि समाजवादी पार्टी द्वारा हो, और अगर केंद्र में सरकार भाजपा की रह रही है तो हमारे अब अभी तक के जो देखा हमारे यहाँ जिले में कोई विकास नहीं हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जब प्रदेश में अखिलेश यादव की सरकार थी तो हमने देखा था कि प्रदेश सरकार जब थी अखिलेश यादव की, तो अखिलेश यादव की सरकार में जो भी विधायक यहाँ कर बना उसने हमेशा बहुत अच्छा विकास किया। लेकिन भाजपा की सरकार में हमने नोटिस किया कि अभी तक के अंबेडकर नगर में या अकबरपुर में कोई विकास हमें देखने को नहीं मिला है।
अच्छा, इस बार चुनाव में बहुत ज्यादा उठापटक भी देखने को मिली है। ये बसपा में थे रितेश पांडे, BJP के टिकट पर आ गए।
हमारे जी जी बिल्कुल,
लालजी वर्मा बसपा में थे, सपा में आ गए।
सपा में आ गए।
तो
तो ये जो सपा में आए हैं ये 2000 इससे पहले वाले जो विधानसभा चुनाव हुआ था उसमें वो आए हुए थे और विधायक रहते हुए इन्होंने कटेहरे में भी विकास हमने देखा है।
हाँ, विधान
हम अपने हिसाब से बता सकते हैं कि थोड़ा बहुत हुआ है। अब सत्ता में नहीं है तो अपोजिशन में है, तो उतना वो विकास अपोजिशन पार्टी का विधायक सत्ता में होना जरूरी हो जाता है, ये चीज मानना।
सत्ता में होना जरूरी है। बिल्कुल। और भी कुछ लोग हैं। आप वोट कराए भैया? क्या नाम है आपका?
जी अतुल।
तो मुझे बताइए किस मुद्दे के आधार पर वोट किया आपने?
विकास के मुद्दे पर।
हा?
विकास के मुद्दे पर।
तो ये अंबेडकर नगर में डेवलपमेंट बताते हैं लोग, ये अभी जो सज्जन जिनसे बात कर रहा था, करते विकास ज्यादा नहीं हुआ यहाँ पे।
हम्म तो अपने रितेश भैया इस बार आएंगे तो विकास होगा इस बार।
तो रितेश भैया तो थे पिछली बार भी।
कहाँ थे पिछली बार?
अरे बसपा से थे ना, चुनाव जीते थे।
हाँ तो सपोर्ट नहीं मिला ना, इस बार मिलेगा तो विकास होगा ना।
हाँ, हाँ। और क्या मुद्दे हैं चुनाव, क्या मुद्दे देख रहे हैं आप?
चुनाव के क्या मुद्दे हैं?
अंशु
ठीक है अशोक,
क्या हुआ सर?
चुनाव के क्या मुद्दे हैं?
वापस आपके पास आती हूं, लेकिन क्लोज फ्रेम गया तो कैसे पसीना बह रहा है आपका वो साफ नजर आ रहा है। और इसलिए मतदाताओं से एक अपील भी करते हैं कि जब हमारे सहयोगी फील्ड पर रहकर और आपको दिख रहा है कितनी कड़ी मेहनत कर रहे हैं इतनी धूप में और पूरे दिन भर, यह सिर्फ वोट कास्ट करने भर का वक्त नहीं है कि गए अपना वोट कास्ट कर दिया वापस आ गए, पूरे दिन भर इतनी प्रचंड गर्मी में आप तक, क्योंकि ग्राउंड रियलिटी हम पहुंचा सकें, News24 काम कर रहा है। और इसलिए अगर आपके एरिया में वोट पड़ रहा है फिर भी अगर आप अपना वोट कास्ट करने नहीं जा रहे हैं तो फिर लोकतंत्र की दुहाई देते हुए आपको अपने जो राजनेताओं से विवाद है, जो गुस्सा है, उसको भी जाहिर करने का बिल्कुल हक नहीं बनता। तो आज अवसर है, इस अवसर का पूरा लाभ उठाइए, निकलिए घर से, मतदान करिए।